हेलो एवरिवान, fun with maths में आपका स्वागत है आज मैं फिर आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आई हूँ आज का टॉपिक है डाइगनस डाइगनस होते क्या है डाइगनस सबसे पहले हम यह जानेंगे what is डाइगनस तो डाइगनस एक line segment होती है किसी भी polygon में opposite vertex को जो join करेगी opposite vertex को जो join करेगी उसको हम बोलेंगे डाइगनस suppose I am taking a quadrilateral it's naming A, B, C, D suppose I am joining A to C so AC is a diagonal of quadrilateral A, B, C, D क्या बोलेंगे हम AC is a diagonal of quadrilateral A, B, C, D similarly if I am joining to B to D so we will call BD is also a diagonal of A, B, C, D अब आपने ये तो जान लिया कि अब diagonal होते क्या है किसी भी shape के diagonal को find करने के लिए हम कैसे find करेंगे कि इस shape में इतने diagonal है suppose अभी quadrilateral में तो easy था कि इस quadrilateral में आपके दो diagonal है क्योंकि opposite vertex हैं हमारे A to C को join कर सकते हैं और B को D से join करते हैं अगर इसी तरह से अगर हमें pentagon का निकालना हो hexagon का निकालना हो या फिर हमारा heptagon है decagon है, nanagon है इनके shapes हैं ये polygons हैं इनके हमें diagonal निकालने हैं तो हम कैसे निकालनेंगे वैसे तो हमें पता है कि opposite vertex को अगर हम join करेंगे हमें diagonal मिल जाएंगे लेकिन हमें जैसे जैसे हमारी sides ज्यादा होती जाती है तो हमारे लिए वो quite difficult हो जाता है कि diagonal को हम कैसे find करें तो उसके लिए friends एक formula है that is formula is to find the diagonal of any polygon n-3 upon 2 okay I am repeating again n bracket n-3 upon 2 suppose अगर मुझे अभी decagon का निकालना है तो decagon में कितनी sides होती है 10 sides होती है कितनी sides होती है 10 side होती है तो मैं n को n belongs to number of side तो n क्या होगा 10 bracket 10-3 upon 2 तो अब हम क्या करेंगे हम इसको solve कर लेंगे कैसे 10 10-3 into 7 upon 2 2 5 is a 10 5 7 is a 35 35 तो 35 आपके डाइगनल्स होंगे decagon में कितने डाइगनल्स होंगे 35 डाइगनल्स होंगे आपके decagon में